हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम ELECTROSTATICS का एक क्वेश्चन करेंगे जो कि Pathfinder for OLYMPIAD and JEE Advance book से है। और इस प्रॉब्लम को पढ़िए। यहाँ पे गिवन क्या है कि एक इस तरह की हाफ रिंग है, है ना, या semicircular arc है ऑफ radius कैपिटल R, जिस पे इस वाली डायरेक्शन से या ये वाला diameter जो AB diameter है, इससे सेंटर से थीटा की angular position पे जो charge density गिवन है lambda, that is lambda naught sine theta के इक्वल है। अब इसमें बोल रहा है कि दो पॉइंट्स, एक पॉइंट मान लो कि centre which is point O, और एक पॉइंट है पी पॉइंट जो कि सेंटर से स्मॉल r distance पे है। यहाँ पे इन दोनों पॉइंट्स के पोटेंशियल का रेशियो बताना है, that means V P by V O की वैल्यू बतानी है। ठीक है, तो ये खुद से अगर आपने ट्राई कर लिया क्वेश्चन तो फिर से इसका सोल्यूशन देखते हैं कैसे करना है इस क्वेश्चन को। तो सबसे पहले तो हमें क्या काम करना चाहिए कि P point का पोटेंशियल निकालने, अगर सेंटर से distance r के फंक्शन के फॉर्म में अगर हम निकाल लेंगे तो वहाँ पे स्मॉल r की जगह ज़ीरो रख देंगे तो O का भी निकल आएगा। तो हमें सिर्फ एक जगह का पोटेंशियल P point का निकालना पड़ेगा। तो P point एक जनरल पॉइंट ले लिया इस वाले diameter AB पे at a distance r from the centre, और इस जगह पे मान लो हमें पोटेंशियल निकालना है। तो ऑब्वियसली पूरे डिस्ट्रीब्यूशन पे चार्ज हम सीधा नहीं निकाल सकते, हमें पॉइंट चार्ज कहीं कंसिडर करना पड़ेगा। तो जिस तरह की ज्योमेट्री है सर्कुलर, वैसा ही हमें एक एलिमेंट लेना पड़ेगा। तो थीटा पे जाके एक बहुत छोटा सा एंगुलर विड्थ अगर हम थोड़ी सी और ट्रैवल करें डी थीटा के बराबर, और इस वाले पार्ट में ये पार्ट, ये छोटी सी आर्क जिसका लेंथ हो जाएगा r into d theta, r into d theta के बराबर, सॉरी डी थीटा लिखना था यहाँ पे, r into D theta के बराबर का जो ये लेंथ आया, इतने पार्ट पे चार्ज अगर डी क्यू है तो I can assume this charge to be a point charge. और P point से अगर मैं इसकी डिस्टेंस लिखूं तो ये वाली डिस्टेंस P point से अगर इस पॉइंट की डिस्टेंस को बोल दूं मैं x distance है, ठीक है, and if I write this angle to be alpha, so यहाँ पे देखो एक ट्रायंगल बन रहा है, ये वाला ट्रायंगल, ये वाला एंगल जो बन जाएगा, theta is external angle, so theta will be equal to alpha plus this angle, so this angle can be written as theta minus alpha. इतना हम लोगों ने लिख लिया। अब इस ट्रायंगल की ज्योमेट्री से हम क्या लिख सकते हैं वो चीज़ देखो, एक तो कोसाइन रूल लगा सकते हैं, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल जो बन रहा है that is pi minus theta, so I can write cos of, cosine rule से cos of pi minus theta will be equal to small r square plus ये वाली distance कैपिटल R का square, so small r square plus capital R square minus x square जो सामने का साइड हो गई divided by two small r capital R. अब इस टर्म को अगर मैं x के रेस्पेक्ट में दोनों साइड डिफ्रेंशिएट कर दूं तो ये वाला तो बन जाएगा माइनस ऑफ कॉस थीटा, और माइनस ऑफ कॉस थीटा का डिफ्रेंशिएशन अगेन कितना बन जाएगा साइन थीटा। तो sine theta sine theta into d theta by d x will be equal to, दूसरी साइड देखो ये आर स्क्वायर कांस्टेंट हो गया, कैपिटल आर स्क्वायर कांस्टेंट हो गया, सो न्यूमरेटर में सिर्फ यही एक वेरिएबल है x, तो minus of two x by two small r capital R, two से टू ये कैंसिल आ गया तो हो गया minus x by capital R small r के बराबर, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे साइन रूल से भी हम लोग देखो क्या लगा सकते हैं। साइन रूल से अगर मैं लिखूं तो x divided by sine of this angle which is pi minus theta, so sine pi minus theta is sine theta, so x by sine theta will be equal to capital R by sine alpha, capital R by sine alpha equals small r by sine theta minus alpha. सारी चीज़ें लिखते जाते हैं, फिर देखते हैं क्या किसका यूज़ आएगा किसका नहीं आएगा। ये तो हमने ज्योमेट्री वाला पार्ट कर लिया। अब इस एलिमेंट चार्ज डी क्यू की वैल्यू अगर लिख लें हम, तो we can write d q as lambda times arc length which is r times d theta, और लैम्डा की वैल्यू हमें पता है कितना है, लैम्डा नॉट साइन थीटा है। So d q can be written as lambda naught r sine theta d theta, ठीक है। अब इस छोटे से एलिमेंट डी क्यू से एक्स डिस्टेंस पे पी पॉइंट पे जो पोटेंशियल आएगा सिर्फ इस एलिमेंट की वजह से d V, we can write this d V as point charge वाला फॉर्मूला लगा देंगे, which is capital K into charge dq by distance from this element which is x, k dq by x। और टोटल पोटेंशियल अगर हमें पॉइंट P का निकालना है तो Vp will be equal to integration of dV which is equal to capital K तो कांस्टेंट हो गया, integration of dq by x, dq की वैल्यू यहाँ से उठा के लिख सकते हो, तो lambda naught capital R sine theta d theta by x, ठीक है। अब यहाँ पे देखो साइन थीटा बाय एक्स की वैल्यू को क्या कहीं से और लिख सकते हैं हम लोग किसी और फॉर्म में, तो ये वाली जो पहली वाली इक्वेशन बनाई यहाँ पे, इसको अगर मैं इक्वेशन नंबर वन बोलूँ और इसमें साइन थीटा डी थीटा इधर आ ही रहा है और x को दूसरी साइड लेके जाऊँ तो sine theta d theta by x can be written as minus of d x by capital R small r, तो this can be written as constant सारे बाहर ले जाओ, K lambda naught capital R, और sine theta d theta by x को लिख लिया हमने minus of x by capital R small R, so minus of x और ये भी आएगा डी एक्स भी, तो minus of x d x by capital R small R, ठीक है। और ठीक है, अच्छा नहीं सॉरी एक्स भी नहीं आएगा, एक्स तो इधर आ गया, sine theta d theta by x की वैल्यू हम लोग लिख रहे हैं, तो एक्स भी यहाँ पे नहीं आएगा, सिर्फ डी एक्स आएगा। ये इतना आ गया। इसमें से देखो कैपिटल आर स्मॉल आर भी कांस्टेंट है, इसको भी इंटीग्रेशन के बाहर ले जाते हैं, तो ये भी बाहर में आ गया कैपिटल आर स्मॉल आर। तो इंटीग्रेशन में बचा सिर्फ minus of d x, minus को भी बाहर ले आओ तो माइनस भी बाहर आ गया, ये आ गया इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स, ठीक है। अब स्टार्टिंग वाला जो हमारा पहला एलिमेंट था वो हम ले रहे हैं यहाँ पॉइंट बी पे, और उस वाले पॉइंट के लिए देखो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से यहाँ तक की, which is capital R plus small R, तो capital R plus small R. और जब लास्ट वाला एलिमेंट ऐसे बी से घूमते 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 यहाँ पे आ जाएंगे, थीटा ज़ीरो से लेके जब पाई तक आएगा, तो जो लास्ट एलिमेंट आएगा ए पॉइंट पे उसके लिए ये वाली डिस्टेंस हो जाएगी एक्स की, which can be written as capital R minus small R. तो यहाँ पे capital R minus small R रख देंगे। अब वैल्यू उठा के सब्सटीट्यूट करो, वन का इंटीग्रेशन बेसिकली एक्स हो गया, upper limit minus lower limit, तो minus R minus R minus two R हो जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, कैपिटल आर कैपिटल आर से गया, और यहाँ से स्मॉल आर आ जाएगा two small R, small R यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो बस बचेगा कितना टू, तो two capital K into lambda naught. ये इतना आ गया पोटेंशियल ऑफ पॉइंट पी, इस ये वैल्यू आ गई वीपी की। अच्छा, ये जो फंक्शन आया हमारा ये इंडिपेंडेंट ऑफ आर है, मतलब कि अगर मैं यहाँ पे स्मॉल आर की वैल्यू अगर कैपिटल आर बाई टू रखूँ तो भी यही आएगा, आर बाई फोर रखूँ तो भी यही आएगा, आर इक्वल टू ज़ीरो भी रखूँ तो भी आंसर क्या आना चाहिए, यही सेम आना चाहिए। तो that means इस पूरी ए बी की डायमीटर वाली पूरी लाइन पे जो पोटेंशियल है that is same. That means I can write V P by V O will be equal to 2k lambda naught by 2k lambda naught, which is equal to 1. So we get the answer as 1. But एक चीज़ और आप ध्यान दो, जो सॉल्यूशन मेरे से हुआ नहीं, जो तरीका मैं सोच रहा हूँ एक और, तो आप लोग को अगर कुछ आइडिया लगे तो मुझे हेल्प करो यहाँ पे कमेंट में, कि एक तो इस ए बी डायमीटर पे पूरी लाइन के कोई भी पॉइंट पे चले जाओ, हर जगह पोटेंशियल सेम है, और हर जगह पोटेंशियल सेम है। इसका एक मतलब तो ये हो सकता है कि इस वाली लाइन पे जो है फील्ड ज़ीरो होती मान लो, है ना। दूसरा ये हो सकता है फील्ड ज़ीरो होगी नहीं है, दिख रहा है कि नॉन सिमेट्रिकल केस है यहाँ पे, तो फील्ड तो कुछ ना कुछ आएगी। दूसरा पॉसिबल केस ऐसा हो सकता है कि इस ए बी डायमीटर लाइन पे हर जगह इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो कैसी होती, इस लाइन के परपेंडिकुलर होती है। मतलब कि हमें पहले ही रिजल्ट पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर जाने पे सारे पॉइंट्स जो भी मिलेंगे हमें वो इक्वी पोटेंशियल मिलेंगे। तो अगर किसी सिमेट्री या किसी और तरीके से प्रूव हो सकता कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन बनेगी इस पूरे diameter पे वो कैसी बनेगी, इस diameter के परपेंडिकुलर बनेगी, तो भी यही रिजल्ट हम बिना ये सारी चीज़ें सॉल्व करे भी बता सकते थे। तो अगर कोई तरीका आपको लगता है कि कुछ और तरीके से सिमेट्री के यूज़ से ये चीज़ प्रूव करी जा सकती है तो इस पर आप लोग सोचो, और अगर किसी से कुछ होता है तो ज़रूर कमेंट में लिखो। और बाकी सोल्यूशन पसंद आया हो आपको, और इस तरह के और क्वेश्चंस मैंने जो डाल रखे हैं Pathfinder के अच्छे क्वेश्चंस, उनको भी देखो, प्लेलिस्ट चेकआउट करो और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा। Thank you.